मेरे प्यारे देशवासियो, आज मैं mann ki baat सुन रहे मेरे युवा साथियों का विशेष आभार व्यक्त करना चाहता हूँ। अभी कुछ दिन पहले ही माइगोव की ओर से mann ki baat के श्रोताओं को लेकर एक स्टडी की गई थी। इस स्टडी में ये देखा गया कि mann ki baat के लिए संदेश और सुझाव भेजने वालों में प्रमुखतः कौन लोग हैं। स्टडी के बाद ये जानकारी सामने आई कि संदेश और सुझाव भेजने वालों में से करीबकरीब 75 प्रतिशत लोग 35 वर्ष की आयु से कम के होते हैं। यानी भारत की युवा शक्ति के सुझाव mann ki baat को दिशा दे रहे हैं। मैं इसे बहुत अच्छे संकेत के रूप में देखता हूँ। mann ki baat एक ऐसा माध्यम है जहाँ सकारात्मकता है, संवेदनशीलता है। mann ki baat में हम पॉजिटिव बातें करते हैं, इसका कैरेक्टर कलेक्टिव है। सकारात्मक विचारों और सुझावों के लिए भारत के युवाओं की ये सक्रियता मुझे आनंदित करती है। मुझे इस बात की भी खुशी है कि mann ki baat के माध्यम से मुझे युवाओं के मन को भी जानने का अवसर मिलता है। साथियो, आप लोगों से मिले सुझाव ही mann ki baat की असली ताकत है। आपके सुझाव ही mann ki baat के माध्यम से भारत की विविधता को प्रकट करते हैं। भारतवासियों के सेवा और त्याग की खुशबू को चारों दिशाओं में फैलाते हैं। हमारे मेहनतकश युवाओं के इनोवेशन से सबको प्रेरित करते हैं। mann ki बात में आप कई तरह के आइडियाज भेजते हैं। हम सभी पर तो चर्चा नहीं कर पाते, लेकिन उनमें से बहुत से आइडियाज को मैं संबंधित विभागों को जरूर भेजता हूँ ताकि उन पर आगे काम किया जा सके।